नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के चैनल में। चर्चा करेंगे मार्केट के तीन दिन की छुट्टी के बाद जब खुलेगा मंडे के लिए और डेट रहेगी ट्वेंटी नाइन्थ और बहुत ही फैंटेस्टिक वीक शुरू होने वाला है। ट्वेंटी नाइन्थ जैन तीन दिन की छुट्टी रहेगी, छब्बीस सत्ताईस, हाँ तो thirty Jan thirty first Jan monthly candle close होगी और इसका रंग मैं जरूर देखना चाहूँगा, जो मंथली कैंडल है उसका क्या है। एंड फर्स्ट ऑफ फेब को बजट और मेरे ख्याल में कुछ फेड की कमेंट्री वगैरह भी है तीस को, जने पता नहीं तीस को है शायद, ट्वेंटी नाइन्थ या तीस में से किसी एक दिन है। तो बहुत ही वॉलेटिलिटी मार्केट में होने वाली है और आज भी थी, ठीक है, आज भी थी। और उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को गाइडेंस प्रॉपर मिल रही होगी। मैंने सुबह चाय की चर्चा नहीं बनाई, उसका रीज़न ये था कि मार्केट ना तो बड़ा गैप अप ना बैक डाउन, और जो लेवल मैंने शेयर किए थे वो उस प्रकार थे। इन, इन, आपको अगर फिर भी चाहिए चाय पे चर्चा कि भाई डेली सुबह सुबह बनाऊं मैं, वो मैं कंटिन्यूस इसलिए बना रहा था क्योंकि मार्केट में एक हमको गैप अप या गैप डाउन मार्केट में दिख जा रहा था, तो जस्ट लेवल्स को रिवाइज करने के लिए मैं आपके साथ एक वीडियो शेयर कर देता था मॉर्निंग में चार पाँच मिनट की, तो उसकी जरूरत ही नहीं थी। आज हमारा नीचे बियर का लेवल ये था और बुल का लेवल ट्वेंटी वन फाइव ट्वेंटी, इसके बीच में मार्केट खुला था, मतलब फ्लैट ही खुला था जहां हमने एक्सपेक्ट किया था। तो उसके हिसाब से फिर सीधा टेलीग्राम पे कहानी शुरू हो गई, है ना, कोई चेंज नहीं था। टेलीग्राम पे वही लेवल पोस्ट किए थे मैंने, देखिए bullish five two five over, bearish three seven zero below, ठीक है, और रेजिस्टेंस पच्चीस से तीस पॉइंट का ही रखिए और BankNifty सेल कर दीजिए पैंतालीस हज़ार बिलो, ये टारगेट है। तो BankNifty तो भैया सबने छप्पड़ फाड़ के मेरे को बहुत स्क्रीनशॉट आए, ठीक है। और nifty में भी लेवल ने देखिए कैसे काम किया, तीन सौ सत्तर कटा आपने आज थ्री वन थ्री, क्या कहते हैं दो सौ चालीस के पचास के आसपास लो देखा है शायद, two one two five zero के आसपास। तो ये तो गाइडेंस मैं आपको लाइव मार्केट में कर पाया, और जहां मार्केट साइडवेज हुआ, ठीक है, वहीं मैंने आपको दस बज के अड़तीस मिनट पे बोला कि बुक प्रॉफिट दस बज के अड़तालीस, अब मार्केट में प्रीमियम मीटिंग होगी, ठीक है, अब मार्केट में प्रीमियम मीटिंग, सॉरी इतने नहीं, साढ़े ग्यारह के लगभग बोला, ये रहा डोंट ट्रेड करंट एक्सपायरी, अब एक दो बजे तक प्रीमियम मीटिंग होगी। देन बुलिश, बुलिश व्यू भी आपके साथ शेयर किया कि भैया बाय कर लीजिए BankNifty, रीज़न बताऊंगा इसका क्या है, ठीक है। और एक पैंतालीस हज़ार दो यही टॉप लगा है H D F C bank, इसकी वजह से बाय बोला था, H D F C bank की वजह से बाय बोला था, ये एक्सट्रीम ओवरसोल्ड है। तो ये डिट्टो बिल्कुल बहुत कम ऐसे होता है कि भैया जब आप बोल दो वैसा ही कुछ मूव आ जाए, ठीक है। तो भगवान का भी आशीर्वाद है इस वक्त मेरे साथ कि ईच एंड एवरी डे पैसा बन रहा है, ठीक है, और आप लोगों को गाइडेंस मिल रही है। पर कोई भी दिन मेरा बुरा आ सकता है, तो प्लीज़ कंट्रोल योर लॉट्स, अपनी पोजीशनिंग को अपने हिसाब से रिस्क एंड रिवॉर्ड से। हालांकि अगर आप मुझे प्रॉपर फॉलो कर रहे हैं आपको बड़ा लॉस हो ही नहीं सकता। मैं 25 से 30 पॉइंट से ज़्यादा का NIFTY में एसएल नहीं देता हूँ। क्यों? क्योंकि लेवल मेरे वहाँ पे निकले होते हैं, वहाँ अगर काटा पीटी हो रही है ऊपर नीचे तो इस इनको टच करने से पहले ही मार्केट घूम जाएगा। तो जो मैं बोलता हूं दोस्तों वो लेवल नोट करना। आपको याद होगा मैंने एक दो दिन में ही आपके पास ये नंबर शेयर किया है, किया है ना, कि इस नंबर के नीचे अगर क्लोजिंग मिलेगी तो हम 43350 तक जा सकते हैं। आप BANKNIFTY घूमा कहाँ से है चेक करिए, इस नंबर के आसपास आने से ही घूमा है, ठीक है। ये नंबर के नीचे एक एक चीज को सुनना है, और वीडियो स्किप करोगे तो फिर तो तंबूरा ही हाथ लगेगा, ठीक है। इसके नीचे क्लोजिंग मिलनी चाहिए, ठीक है। जिस दिन मिल गई उस दिन घर में पुट लेके जाइएगा, ठीक है। क्या कर अपना जो है पोजिशनल शॉर्ट करके जाइएगा जिस दिन इस लेवल के नीचे क्लोजिंग मिल गई। चलिए ये सब चीज़ें होती रहेंगी। एक बार Disclaimer को देख लेते हैं। ये है दोस्तों Disclaimer, और इसको पढ़ना मैंडेटरी है, अनिवार्य है। मेरी हर रिसर्च, हर एनालिसिस, हर वीडियो का शुभारंभ इसको पढ़ने के बाद ही होता है। आप इसे पढ़ेंगे तो आपको भी कुछ ना कुछ लाभ जरूर होगा, ठीक है। नहीं पढ़ेंगे तो नुकसान होने के चांसेस है। अब आ जाइए, ये सिंपल सा चार्ट है, कल भी आपके साथ शेयर किया था। और वीकली चार्ट में एक चीज़ नई देखने को मिली है, पहली बार देखने को मिली है, यहाँ से यहाँ हुई है। वीकली बेसिस, वीकली बेसिस कैंडल ने पिछली कैंडल के लो के नीचे, लो नहीं, क्लोजिंग के नीचे क्लोज किया है, क्लोजिंग के नीचे क्लोज किया है, ठीक है। और ये नेगेटिव, सुपर नेगेटिव हो जाता है। ये कब होता? अगर इस लो के नीचे हमें क्लोजिंग मिलती, यानी कि ये जो लो है 21285, पिछले वीक जो लो बना था, दिखाता हूँ मैं, ये, ठीक है, पिछले वीक लो बना था ना, फिर मार्केट ऊपर गया, फिर एक लो बनाया। आज, आज के दिन दो चीज, चीजें नोट करने वाली है दोस्तों। एक मतलब ये तीन दिन में हमारा मार्केट में ये बड़ी गिरावट हुई, मार्केट आज भी नेगेटिव रहा, तो मार्केट चाहता तो इस लो को ब्रेक कर सकता था, मंडे वाले लो को, मार्केट ने वो किया नहीं, ठीक है। और मतलब गया भी नहीं मार्केट उधर, लो क्या ब्रेक करना। आप देखिए आवरली चार्ट को लगा के ये पूरा लेखा जोखा है।
इस जगह ऐसा कंसोलिडेशन हुआ, ऐसा कंसोलिडेशन हुआ, इस ये लो के नीचे आसपास वो आया भी नहीं, ना इस लो के आसपास आया ना इस लो के आसपास आया। तो ये देखने वाली चीज़ थी, एक ऑब्जर्व करने वाली चीज़ थी, ठीक है, जो कि एक पुल बैक दिखा रही थी, ठीक है, एक पुल बैक दिखा रही थी कि भैया पुल बैक आ सकता है, है ना। तो अब मार्केट में मंडे वाले दिन आपको ध्यान किन चीज़ों का देना है, ठीक है। देखिए इक्कीस तीन सौ सत्तर ये आज का लेवल था, अब ये आगे काम नहीं करेगा, कृपया करके समझिए। मुझे आज भी लोग मैसेज कर रहे हैं कि हम तो two one three two five को यूज़ कर रहे हैं। अरे two one two three three two five पहले वाला लेवल है। आप कृपया करके बहुत बड़ी गलती कर देंगे अगर आप वो लेवल उस पर्टिकुलर डे के लिए है, ये लेवल आज एक पर्टिकुलर डे के लिए था, ठीक है। अब ये अब अब कल मंडे के लिए काम मुझे समझ में नहीं आता। मैं मतलब कई बार सोचता हूँ कि आप लोगों को समझाऊं कैसे, वीडियो बनाते बनाते भी मैं सोचता हूँ, क्योंकि मैं एडिटिंग पेडिटिंग तो करता नहीं हूँ भाई, कि मैं जो बोलना चाह रहा हूँ क्या मैं समझा पा रहा हूँ, ठीक है। तो कृपया करके समझिए, ठीक है। 370 कहानी खत्म, वेडनेसडे के दिन का लेवल है। मार्केट में भी तो चाल बदली है, मार्केट में कुछ आज हुआ है ना, मार्केट में आज क्लोजिंग कहीं हो रही है, तो लेवल वो कभी रिपीट नहीं होगा जो मैं, हाँ हो सकता है पर मैं उसको बताऊंगा ना भाई कि कल भी यही लेवल काम करेगा, ठीक है। चलिए अब एक हैंगिंग मैन टाइप कैंडल बनी है, गिरावट हुई, उसको खींच के रख दिया। अब इसमें दो चीज हो सकती है, क्या बाइंग हुई है या फिर ये सिर्फ एक्सपायरी वाला मूव, ठीक है। क्या बाइंग हुई है, क्या ये सिर्फ एक्सपायरी, तो ज़्यादा प्रो नहीं बनना है कि मैं पता करूं ये बाइंग हुई है, एक्सपायरी वाला मूव है और मार्केट नीचे ही जाएगा, मार्केट ऊपर ही जाएगा। ज़्यादा प्रोफेशनल नहीं बनने की ज़रूरत है। नॉर्मल ह्यूमन बीइंग, एक बिल्कुल एवरेज ह्यूमन बीइंग की तरह सोचिए कि क्या है, क्या ऊपर है सच में, क्या नीचे है सच में, तो आपको पता लगेगा कि मुश्किल है पता करना, ठीक है। ज़्यादा होशियार नहीं दिखना है। तो अब क्या हो सकता है, सिंपल सी बात है, जब तक ये इस चैनल के अंदर है, हमारा जो लेवल निकलेगा वो इस चैनल के टॉप का ही निकलेगा। यही लेवल निकला था बाय करने का, ठीक है। नीचे से बाय वाय करने की बात अलग है, टॉप पे तो भाई ये जब आपका प्राइस यहाँ पे नज़दीक है तो जब तक ये इस चैनल के ऊपर नहीं निकलेगा, सिंपल सी बात है बाय तो नहीं है, ठीक है। एक चैनल के अंदर तीन जगह ऐसी होती हैं दोस्तों जहाँ पे ट्रेड लिया जाता है, उसके टॉप पे, उसके हाफ पे, उसके लो पे। टॉप को काटेगा तो बाई होता है, लो को तोड़ेगा तो सेल होता है, ये इसको नीचे से काटेगा तो बाई है, इसको ऊपर से नीचे काटेगा तो सेल है, ठीक है, चैनल में इस प्रकार से ट्रेड लिया जाता है। अगर आप यहाँ घुसोगे, यहाँ घुसोगे, यहाँ घुसोगे, यहाँ घुसोगे, यहाँ घुसोगे, पैसा शायद बन जाए, बट यहाँ से आपका रिस्क जो है वो बड़ा है। हमें सेटअप कैसा बनाना है, लो रिस्क और बड़ा रिवॉर्ड। ये सेटअप पे लेवल जब तक आप लेके नहीं ट्रेड करोगे, हाथ में तंबूरा ही लगता रहेगा। ठीक है, सिंपल सी बात है। अब next week के लिए हम nifty को देख लेते हैं। इसको मैं आवरली चार्ट पे लगाता हूँ और इधर जरा देखिए दोस्तों, अब आवरली चार्ट पे जो एक सेटअप बन रहा है ना, ये थोड़ा सा इसी प्रकार का सेटअप बन रहा है जैसा ये यहाँ पर है। इसको मैं अगर, ठीक है, अब आ जाइए, तो ये लेवल है आपका बाई का लेवल, अभी निकल जाएगा, अभी निकल जाएगा। हम्म, इक्कीस चार सौ, इक्कीस चार सौ, ट्वेंटी वन था फोर ट्वेंटी नाइन्थ में, ओ सॉरी ट्वेंटी नाइन्थ जैन, क्या मैं निकल रहा है मेरे, ट्वेंटी नाइन्थ जैन सोमवार वाले दिन अगर nifty twenty one thousand four hundred को क्रॉस करता है, बाय कीजिए फॉर द टारगेट। पहला टारगेट, पहला टारगेट मेन तो ये है ना इस लेवल। दोस्तों अगर आपको हेल्प मिलती है ना तो लाइक का बटन जरूर दबाइएगा, उसमें कंजूसी ना करिए। मैं कोई इमोशनली नहीं, अगर सचमुच में आपको लग रहा है कि हाँ टेलीग्राम पे हेल्प हो रही है, वीडियो से लर्निंग मिल रही है, तो ये लेवल निकलता है ट्वेंटी नाइन को खुलेगा ना मार्केट, हाँ तो इसकी अगली कैंडल यहाँ बनेगी चार सौ सत्तर, ठीक है, ट्वेंटी नाइन्थ, अरे क्या बोल रहा हूँ मैं, इक्कीस चार सौ, दिस इज द लेवल जिसके ऊपर आपको बाय करना है। First target two one four seven zero, profit book, ठीक है। ये इसको काटेगा, इसको काटेगा, इसको ऊपर, फिर यहाँ फिर से अड़चन मिलेगी, है ना, ये वाले पे। अब ये अड़चन मिलेगी, ये लेवल निकलता है आपका कितना, ये निकालना पड़ेगा, ठीक है।
इक्कीस पाँच सौ पच्चीस ये रहा। तो 470 से 525 next week के लिए एक रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। देखिए इक्कीस चार सौ कटेगा, इक्कीस चार सौ सत्तर के आसपास निकल जाना है, प्रॉफिट को कर लेना है बुक, ठीक है। और 21470 इसके बाद आपको वेट करना है, क्या 21525 काट रहा है, क्या ये लेवल कट रहा है, ये लेवल कटा तो फिर तेजी है भाई। फिर हम देखेंगे इक्कीस छः सौ पैंतीस, twenty one thousand seven hundred के आसपास nifty को within two days, within two days बोल रहा हूं मैं, मंडे ट्यूसडे कोई खेला हो जाएगा, twenty ninth Jan thirty Jan कोई खेला हो जाएगा। तो अभी तक ये निकला है भैया scenario number one, scenario number one क्या अगर इक्कीस चार सौ क्लिक हो, बाय कीजिए, 21470 के आसपास एग्जिट कीजिए, इसके बाद वेट कीजिए, क्या ये लेवल क्लिक होता है, फिर बाय में घुस जाइए, फिर आपको मिलेगा 635 और 700 के आसपास का टारगेट। यह है scenario number one if this number get executed. Now अगर ऐसा नहीं होता, ठीक है, अगर ऐसा नहीं होता तो हमारे पास एक नीचे का भी नंबर होना चाहिए ना। देखिए व्यू तो मैं आपके पास शेयर कर दूंगा, व्यू तो मेरा आज का भी तेजी का था, था कि ना। देखिए दो दिन से व्यू गलत हो रहा है, ठीक है, दो दिन से व्यू जो है रॉन्ग जा रहा है, पर पैसा बन रहा है। क्योंकि भैया व्यू, व्यू क्या होता है, व्यू होता है कि मुझे ऐसा लगता है, है ना, कि मार्केट में होगा, और जिसने लगने के ऊपर ट्रेड किया ना, मार्केट उसकी चड्डी फाड़ देता है। लगता है तो भाई फिर लगने के बाद कोई नंबर होना चाहिए ऐसा जो ट्रिगर हो, वो नंबर का गेम है सारा, ठीक है। अब मुझे लग रहा है अगर तेजी हो रही है तो भैया मेरा एक नंबर है जो ट्रिगर होगा, नहीं ट्रिगर होगा तो लगता रहे जो लग रहा है, ठीक है। फिर जिसकी 20% प्रोबेबिलिटी है, मार्केट ने किस लेवल को काटा आज, 370 को काटा भाई, आज के दिन उसने इक्कीस पाँच सौ पच्चीस को नहीं काटा, तो व्यू गया तेल लेने, मेरा सेल का नंबर क्लिक हो रहा है भाई, मैं सेल करूंगा, ठीक है। मुझे लगता है मार्केट ऊपर जाएगा, आज इस प्रकार की बाइंग हुई है, चाहे वो एक्सपायरी की हुई हो चाहे जो भी हुई हो, एक बार को लगता है जैसे इक्कीस चार सौ सत्तर पाँच सौ हम देख सकते हैं। तो उसके लिए ट्रेडिंग का नंबर है मेरे पास two one four zero double zero, ठीक है। अब भैया ऐसा नहीं होता, मान लीजिए ऐसा नहीं देखने को मिलता और ये सिर्फ और सिर्फ जो बाइंग थी वो फंसाने के लिए थी, एक्सपायरी का मूव था, तो क्या होगा? तो ये जो अभी नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक है, इसको मैं और थोड़े छोटे टाइम फ्रेम पे ले लेता हूँ। हम्म, तीन सौ बावन की क्लोजिंग मिली है ना हमें। इस लेवल के नीचे दोस्तों सेल करेंगे हम, नीचे की तरफ ये ज़्यादा ही नीचे आ रहा है भाई, ढाई सौ के आसपास ज़्यादा ही नीचे आ रहा है। फिर इधर तीन सौ आ रहा है, तो तीन सौ के नीचे जाएगा नहीं भाई, लेवल तो यही है, ठीक है। इक्कीस दो सौ पचास, इक्कीस दो सौ पचास, तो ये नीचे बीच में जो डेढ़ सौ पॉइंट है ये हो गया नो ट्रेडिंग जोन। इंट्राडे में ज़रूर मूव बन सकते हैं, जैसे आप ये, ये टूटेगा तो इसको रिटेस्ट करने के लिए आएगा, तो ये चालीस पचास पॉइंट आपको लेने हैं तो आपकी मर्जी है। बट मैं अगर पूरे वीक को ध्यान में रखूं और मोमेंटम के ट्रेड की आपसे बात करूं तो फर्स्ट लेवल इज़ दिस, जिसको आपको नोट कर लेना है, एंड सेल का लेवल है टू वन टू फाइव ज़ीरो, ठीक है, टू वन टू फाइव ज़ीरो। ये नीचे कटेगा तो डेफिनेटली हम इक्कीस हज़ार एक सौ के आसपास जा रहे हैं। फिर ये नीचे क्लिक करने आएगा इसको, किसको, ये देखिए डेली चार्ट पे, ये यहाँ पे जूम करके दिखाता हूँ, यहाँ पे ये नीचे छूने के लिए आएगा, ठीक है, इक्कीस हज़ार एक सौ के आसपास। तो ये है दोस्तों, इन चीज़ों को नोट करके रखिए, लेवल को नोट कर लीजिए, रहने दीजिए। कुछ ज़्यादा ही बड़ा गैप डाउन, कुछ ज़्यादा ही बड़ा गैप अप, कुछ ऐसा हो रहा है, ठीक है, तो मैं आपको एक वीडियो बना दूंगा संडे या फिर सैटरडे को, और हम लेवल्स को रिवाइज कर लेंगे। अगर गिफ्ट निफ्टी कुछ ज-, अभी गिफ्ट निफ्टी सेट हो गया फैब फ्यूचर के साथ, तो आपको दिखा रहा है इक्कीस पाँच सौ के ऊपर, ठीक है, पर इ-, जहाँ से भी वो ज़्यादा बड़ा गैप डाउन दिखा रहा है हम उसको डिस्कस कर लेंगे। वीडियो का मज़ा दोस्तों बिल्कुल चल डाउ को देख के बनाने में नहीं है। डाउ फिर टेक्निकल एनालिसिस के लर्निंग का फ़ायदा क्या अगर डाउ को देख के बनाना है। तो मेरी कोशिश रहती है मैं पाँच छः बजे से पहले पहले आपको बता दूं कि मुझे क्या लगता है और मेरे लेवल्स क्या हैं। तो ये हो गया दोस्तों निफ्टी। अब आ जाते हैं हम यहीं से bank Nifty, bank Nifty, bank Nifty, bank Nifty. ध्यान से सुना करिए दोस्तों, मैं क्लोजिंग बेसिस बोल रहा हूँ या ट्रिगर होने के बेस पे बोल रहा हूँ, है ना, वो चीज़ें आपने ध्यान से सुननी। अब देखिए इसने ऐसा घूम के ऊपर क्लोज किया है, हालांकि एवरेज क्लोजिंग शायद forty eight thousand eight fifty के आसपास आई है। अब ये नीचे जो है ना, देखिए ये उस दिन भी मैं आपको समझा रहा था, आज मैं इसकी आपको अच्छे से कहानी समझाता हूँ। ये जो पूरा डब्बा है, अब ये है भैया भयंकर कंसोलिडेशन वाला डब्बा।
ये ये है इस डब्बे की कहानी, ठीक है। अब इस डब्बे का जो लोअर बैंड आता है वो आता है फोर्टी थ्री थ्री फिफ्टी कह लीजिए आप, मोटा मोटा राउंड फिगर फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड कह लीजिए। और ऊपर का जो है ये आता है फोर्टी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड, मोटा मोटा कह लीजिए, ठीक है। तो एज पर टेक्निकल ये इसके लोअर बैंड को छूने के लिए आना चाहिए, पर कब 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 वो हमको क्लोजिंग चाहिए इस लेवल के नीचे आएगा तो फिर ये पूरे घर में चक्कर लगाने के लिए जाएगा नीचे की तरफ। अदरवाइज होगा क्या, ये इसके नीचे आएगा पर क्लोजिंग ऊपर आ जाएगी, ये इसके नीचे आएगा पर क्लोजिंग ऊपर आ जाएगी। जैसे कि दो दिन से आपको दिख रहा है, ये देखिए, ये देखिए, नीचे खुला नीचे पर चला गया ऊपर, खुला नीचे पर चला गया ऊपर, ठीक है। तो इसको थोड़ा ऐसा कर लीजिए आप, आज की क्लोजिंग से ही मैच कर लीजिए जो भी है, जहां भी इसने क्लोज किया है। इनफैक्ट इस दोनों देखिए, एक पॉजिटिव चीज़ क्या हुई है ना मार्केट में, जो मैं मंडे के लिए थोड़ा पॉजिटिव साउंड, साउंड कर रहा हूँ आपको, जो मंडे की, जो मंडे का लो है ना, मार्केट उसके नीचे आराम से क्लोज कर सकता था। nifty में भी और BANKNIFTY में तो भाई बहुत नीचे ट्रेड कर रहा था, पर क्लोजिंग मंडे के लो के ऊपर आई है, ठीक है। ये थोड़ा सा रीज़न है मेरा कि मंडे को शायद हम एक अपसाइड देख सके, पर ट्रेड, ट्रेड भैया लेवल ट्रिगर होने पे ही करना है, बार बार रिपीट करता हूँ मैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो मैं आपको कह रहा था कि जब तक हमारा level closing base, basis activate नहीं होगा, इस पैरेलल चैनल के अंदर BANKNIFTY नीचे की तरफ तैरने के लिए नहीं आएगा। तो ये बहुत स्ट्रॉन्ग यहाँ पे आपको एक बार को उछल कूद दिख सकती है फोर्टी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड से लेके forty five thousand, forty six thousand two hundred एक बार ऐसे अपसाइड दिख सकती है, फिर ये ताकत लेके इसके अंदर एंट्री कर सकती है। ये जो मूव है मैं ये एंटिसिपेट कर रहा हूँ, ठीक है। और भैया मार्केट नेगेटिव ही रहा तो मार्केट जो है ठुक जाएगा अगले तीन दिन में भी, अगले तीन दिन में भी ठुक जाएगा, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो उसके लिए क्या है, इक्कीस दो सौ पचास nifty में कटेगा, BANKNIFTY में चवालीस चार सौ चालीस ये कटेगा, ठीक है। अभी मंडे को BANKNIFTY में अगर आपको ट्रेड लेना है तो भाई जैसे ही ये लेवल कटे, जैसे ही ये लेवल कटे, नोट कर लीजिए दोस्तों, अब जो मैं बोल रहा हूँ BANKNIFTY में ट्रेड लेने, ये लेवल कटे 44950, इसको लगाइएगा एसएल, आपको उसी दिन मंडे वाले दिन ये टारगेट है पहला, पहला ये टारगेट, दूसरा 45,800, मंडे वाले दिन ही पहला टारगेट 45,500 अगर ये लेवल कटता है। ठीक है, आई होप आपको मेरी बातें समझ में आ गई होंगी। कुछ ज़्यादा ही चेंजेस होते हैं, कुछ ज़्यादा ही दो दिन में घटित हो जाता है। I will revise my levels, levels follow कीजिए, नंबर काम करते हैं। मैं खुद जब टेलीग्राम पे मैसेज डालता हूँ, ये नहीं बोलता कि आज मंदी होनी चाहिए, आज तेजी होनी चाहिए, तेल गई लेने। ठीक है, बड़ा व्यू आपको मेरा पता है 2024 का कैसा है, पर ट्रेडिंग जो मैं यहाँ दे रहा हूँ उसका लेवल, एक फिगर, एक नंबर, ये नहीं ट्रिगर होगा, मार्केट नहीं चलेगा उस तरफ, है ना। और ये सबसे बड़ा लॉस का कारण है। तो कृपया करके अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हैं, कंप्लीटली फॉलो कीजिए। उसके बाद सेकंड सेफ्टी क्या है भैया, एसएल मेरा 25 से 30 पॉइंट का NIFTY में रहता है एंड 100 से 150 पॉइंट का BANKNIFTY में रहता है, इससे ज़्यादा का नहीं रहता। तो बड़ा लॉस आपका हो ही नहीं सकता। ठीक है, चलिए, thank you very much. Video अच्छी लगी हो, बात समझ में आई हो, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।